Hello, my dear students, how are you? I am Harsh Behari Srivastava, law experts, Pariksha Refresher online law classes from Allahabad. Dear student, जिन लोगों ने अभी तक Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और Telegram के थ्रू भी आप Pariksha Refresher से जुड़ सकते हैं। Dear student, Pariksha Refresher law classes पिछले 32 ईयर से लगातार आप लोगों के लिए जुडिशरी की तैयारी करवा रहा है और इस इंस्टीट्यूट के द्वारा ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों प्रकार की क्लासेस जो चलती रहती हैं, इसमें ढेर सारे जुडिशल ऑफिसर्स इस इंस्टीट्यूट से सफलता प्राप्त किए। किसी ने सिविल जज के पद पर, किसी ने एडीजे के पद पर, किसी ने एपीओ के पद पर, कोई लॉ ऑफिसर के पद पर, कोई पुलिस ऑफिसर के पद पर। तो डियर स्टूडेंट, आप लोग भी अपने कैरियर को संवारने के लिए आप सर से जुड़ सकते हैं Pariksha Refresher के माध्यम से। और ये इंस्टीट्यूट फुली डिवोटेड है केवल जुडिशियल सर्विसेज के लिए और किसी एग्जामिनेशन की इस पर प्रिपरेशन नहीं होती। तो डियर स्टूडेंट, आज आप लोग को ये बताना चाहते हैं कि Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल पर एक लॉ की सीरीज स्टार्ट हो रही है और ये लॉ की सीरीज सबसे पहले स्टार्ट होगी CrPC की। CrPC के बाद और भी पेपर की सीरीज चलती रहेगी। जो CrPC की टेस्ट सीरीज है जो आप लोग के लिए तैयार की जा रही है, आप लोग को पहले इस पेपर के बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी और ये जो CrPC का लेक्चर है ये आप लोगों को 5 वॉल्यूम में मिलेगा। आज फर्स्ट वॉल्यूम आप लोग के लिए प्रिपेयर किया जा रहा है, आप लोग को, अ, स्क्रीन पर आप अभी देखेंगे। इसके बाद second volume, third volume, fourth volume, fifth volume, पूरे 5 वॉल्यूम में आप लोग को पूरी कंप्लीट CrPC बता दी जाएगी। फिर आप लोगों को कुछ एमसीक्यू क्वेश्चंस दिए जाएंगे, उस एमसीक्यू क्वेश्चंस को आप लोग करेंगे तो आप लोग के CrPC प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से और इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल क्लियर हो जाएगी, कोई डाउट नहीं रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। तो डियर स्टूडेंट, आप लोग Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। इससे आपको ये फ़ायदा होगा कि आपको पता चल जाएगा कि सर का नया वीडियो कब आया और आपके स्क्रीन पर वो शो होने लगेगा और आप उस लेटेस्ट वीडियो को जल्दी से जल्दी देख पाएंगे। चलिए डियर स्टूडेंट, रेडी हो जाइए। अब हम लोग आते हैं आज के अपने मिशन पर। जो हम लोगों का आज का टॉपिक है वो है the code of criminal procedure 1973, दंड प्रक्रिया संहिता 1973। आज इसका हम लोग फर्स्ट वॉल्यूम को कंप्लीट करेंगे जो सेक्शन 1 से लेके 128 तक में दिया गया है। और देखिए, पहले सेक्शन तो आप लोग पढ़ ही लेंगे, बता भी दिया जाएगा। पहले जरा इसका बेस समझ जाते हैं तो हम लोग को बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। देखिए डियर स्टूडेंट, जो लॉ होता है इसको हम लोग जूरिस्प्रूडेंस में पढ़ते हैं, इसको दो पार्ट में रखा जाता है मोटे मोटे रूप में। तो देखिए, जो लॉ होता है इसको हम लोग दो पार्ट में रखते हैं। एक पार्ट को हम लोग कहते हैं डिवाइन लॉ, डिवाइन लॉ, और दूसरे को हम लोग कहते हैं ह्यूमन लॉ, ह्यूमन लॉ। देखिए डिवाइन लॉ में जो होता है ये डिवाइन पावर के द्वारा ये लॉ डेवलप किया जाता है, इसमें ह्यूमन बीइंग का कुछ भी लेना देना नहीं होता है। तो डिवाइन लॉ जिसको हम लोग दैवी विधि कहते हैं हिंदी में, ये इसका बेस्ट एग्जाम्पल है फैमिली लॉ, जिसको हम लोग कहते हैं Hindu law plus Muslim law. ठीक, ये दो हमारे डिवाइन लॉ है। और देखिए जो ह्यूमन लॉ होता है ये ह्यूमन के द्वारा ह्यूमन के लिए बनाया जाता है, मानव के द्वारा मानव के लिए बनाया जाता है। और जो ह्यूमन लॉ में हम लोग का हम लोग पढ़ते हैं, आईपीसी पढ़ते हैं, CrPC पढ़ते हैं, एविडेंस एक्ट पढ़ते हैं, टीपीए है, कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्स्टिट्यूशन है, ढेर सारे लॉ जो है ये हम लोग के ह्यूमन लॉ के पार्ट में आते हैं। अब देखिए जो ह्यूमन लॉ होता है इसको फिर दो भागों में हम लोग डिवाइड करते हैं। एक पार्ट को हम लोग कहते हैं सब्सटेंटिव लॉ, सब्सटेंटिव लॉ, और दूसरे पार्ट को हम लोग कहते हैं प्रोसीजर लॉ। ये आप लोग के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। देखिए सब्सटेंटिव लॉ उस लॉ को हम लोग कहते हैं जिसमें किसी भी लॉ के डेफिनेशन दी जाती है, उस लॉ का नेचर बताया जाता है, उस लॉ के जो काइंड्स होते हैं वो बताए जाते हैं। लेकिन उस सब्सटेंटिव लॉ में जो लॉ के हमको लोग को बता दिए जाते हैं प्रोविज़न वगैरह, उसको हम लोग प्रोसीड कैसे करेंगे, उसको लागू हम लोग कैसे करेंगे, तो लागू करने वाले लॉ को हम लोग कहते हैं प्रोसीजरल लॉ। जैसे हम लोग का जो प्रोसीजर लॉ है वो CrPC है, सीपीसी है और एविडेंस एक्ट है। अब देखिए जितने भी सिविल लॉ हैं वो सब के सब प्रोसीड होते हैं सीपीसी में। अब सिविल लॉ के जो सब्सटेंटिव लॉ हैं वो कौन-कौन से हैं, जैसे हम लोगों का आईपी सिविल लॉ का हम लोगों का क्या है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, पार्टनरशिप एक्ट है, हम लोग का सेल्स ऑफ गुड एक्ट है, टीपीए हम लोग पढ़ते हैं। ये सब जो लॉ सिविल लॉ है ये प्रोसीड कहाँ होंगे, सीपीसी। और क्रिमिनल लॉ का प्रोसीजर लॉ क्या है, CrPC है, और इसका सब्सटेंटिव लॉ क्या है, आईपीसी। आईपीसी में क्या है, आईपीसी में क्या है, डिफरेंट डिफरेंट क्राइम्स। जो आईपीसी में टोटल 511 चैप्टर्स हैं, उसमें क्या है, डिफरेंट डिफरेंट आपको क्राइम ही तो बताया गया है। अगर वो क्राइम हो जाता है तो कैसे आप एफआईआर लॉन्च कराओगे, कैसे उसका इन्वेस्टिगेशन होगा, कैसे उसका ट्रायल होगा, कैसे उसका जजमेंट होगा, कैसे जजमेंट के बाद आप अपील करोगे, रिवीजन करोगे, तो ये सब जो प्रोविजंस है ये कहाँ है, ये सब CrPC.
तो CrPC हम लोग की क्या है? प्रोसीजर लॉ। तो इसी पर आज हम लोग चलेंगे इस प्रोसीजर लॉ पर। देखिए जो हम लोग की CrPC है डियर स्टूडेंट, अब हम लोग डायरेक्ट टॉपिक पर आते हैं। ये छोटा सा एक बेस था जिसको आप लोग को जानना बहुत ज़रूरी था। देखिए जो हमारी CrPC है, हम लोग जो इसको पढ़ते हैं ये 1973 की पढ़ते हैं, 1973। और ये जो 1973 की CrPC है ये एक्ट नंबर 2 ऑफ 1974, ये ध्यान रखिएगा, ये 1974 में इम्प्लीमेंट हुआ था, लागू हुआ था। तो 1974 में जिसको हम कहते हैं डेट ऑफ इन्फोर्समेंट, प्रवर्तन की तिथि, इसके प्रवर्तन की तिथि क्या थी? एक चार 1974। ये याद रखिएगा, 1 अप्रैल 1974 जो है वो हम लोग का डेट ऑफ इन्फोर्समेंट है CrPC का। और देखिए जो CrPC है ये हम लोगों का जो क्लासिफाइड है डियर स्टूडेंट, ये कैसे क्लासिफाइड है या देखिए तीन पार्ट है इसके। पहला पार्ट हम लोग को बताता है कि हम लोग के CrPC में 484 सेक्शंस है, ठीक। दूसरा ये बताता है कि इसमें दो शेड्यूल्स हैं, और तीसरा बताता है कि इसमें 37 चैप्टर्स हैं, ठीक है। तो देखिए जो 484 सेक्शन है इसमें दो शेड्यूल्स है और 37 चैप्टर्स है। इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि जो दो शेड्यूल्स है इसमें शेड्यूल्स नंबर 1 और शेड्यूल्स नंबर 2, अनुसूची 1 अनुसूची 2 में क्या स्पेसिफिक बात लिखी गई है जो धारा के बाद देने की ज़रूरत पड़ी है। तो देखिए जो शेड्यूल्स नंबर वो है 1 है, इसमें जितने भी प्रकार के आईपीसी में ऑफेंस होते हैं उस ऑफेंस का नाम, उसका पनिशमेंट, वो ऑफेंस कॉग्निजेबल ऑफेंस है कि नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है, वो ऑफेंस बेलेबल ऑफेंस है कि नॉन बेलेबल ऑफेंस है, वो ऑफेंस ट्राइबल बाय सेशन जज है, वो offence triable by first class magistrate है, वो offence triable by any magistrate है। यानी जो आईपीसी में क्राइम हुआ है वो जमानती अपराध है कि अजमानती अपराध है, उसमें कितनी सज़ा मिलेगी, वो संज्ञेय अपराध है कि असंज्ञेय अपराध है, वो सेशन न्यायालय उसको सुनेगा कि उसको जो है फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट सुनेगा कि उसको सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट सुने, कौन सुनेगा? तो ये जो शेड्यूल फर्स्ट है, इससे एडवोकेट भी बंधे होते हैं, इससे जजेस भी बंधे होते हैं, इससे लॉ के प्रोफेसर्स भी बंधे होते हैं, इससे लॉ के स्टूडेंट भी बंधे होते हैं, क्योंकि सभी लोग इसी से जानकारी प्राप्त करते हैं। देखिए देखिए जो सेकंड नंबर का शेड्यूल्स है, सेकंड नंबर का शेड्यूल जो है वो प्रोफार्मा बताता है, प्रारूप बताता है, जो कोर्ट के द्वारा, क्रिमिनल कोर्ट के द्वारा समय समय पर क्या होता है, ऑर्डर दिए जाते हैं। जैसे सम्मन है, बी डब्ल्यू है, एन बी डब्ल्यू है, सर्च वारंट है, ये जो सब ऑर्डर कोर्ट के दिए जाते हैं प्रोफार्मा, ये सब मजिस्ट्रेटों के लिए, सेशन जज के लिए बताया गया है। इस प्रोफार्मा के तहत आप अपना ऑर्डर देंगे। तो शेड्यूल सेकंड हम कह सकते हैं ये कोर्ट का विषय है, ये ध्यान रखिएगा, ये आप लोग का नहीं बल्कि कोर्ट का विषय है। ये दो दो हमारे लोग के लिए शेड्यूल्स है। अब देखिए जो थर्टी सेवन चैप्टर्स है, कहने को तो हमारी CrPC क्या है, प्रोसीजर है, लेकिन आज डियर स्टूडेंट एक आप लोग को जो बातें बताने जा रहे हैं कि देखिए जो CrPC है इसमें दो चैप्टर्स, इसके दो चैप्टर्स इसके सब्सटेंटिव लॉ के, सारवान विधि के हैं, मौलिक विधि के हैं, और रिमेनिंग इसके थर्टी फाइव चैप्टर जो है वो प्रोसीजर लॉ के। तो ये आपको जानना है कि इसके दो चैप्टर ऐसे कौन से हैं जिसको हम लोग सब्सटेंटिव लॉ कहते हैं, और ऐसे थर्टी फाइव चैप्टर कौन से हैं जो हम लोग को प्रोसीजर लॉ। तो देखिए डियर स्टूडेंट, थर्टी फाइव चैप्टर्स तो आप नहीं याद कर पाओगे उसका नाम, लेकिन दो चैप्टर का तो याद कर सकते हो ना, उन दो चैप्टर को पकड़ लो। तो देखिए दो चैप्टर इसका जो है, पहला इसका चैप्टर है चैप्टर नंबर नाइन और दूसरा है चैप्टर नंबर इलेवन। देखिए चैप्टर नंबर नाइन जो धारा 125 से 128 में दिया गया है, जिसमें मेंटेनेंस की बात है, भरण पोषण की बात है। Chapter number nine maintenance section 125 से 128, ये हम लोगों का सब्सटेंटिव लॉ। दूसरा है चैप्टर नंबर 11। देखिए जो चैप्टर नंबर 11 है ये क्या है, निवारक कार्य, प्रिवेंटिव एक्शन। इस प्रिवेंटिव एक्शन के बारे में जो प्रोविज़न दिया गया है वो हम लोगों को पढ़ने को जो इसका प्रोविज़न मिलता है वो प्रोविज़न मिलता है 149 से 149 से 153। तो ये दो चैप्टर हम लोग का क्या है, सब्सटेंटिव लॉ है। तो आज आप लोग ध्यान रखो कि जब आप याद करना कि 37 चैप्टर CrPC में है तो इसका मैथमेटिकल फार्मूला याद रखना टू प्लस थर्टी फाइव।
आज ये फार्मूला आप लोग याद कर लो कि 37 is equal to two plus thirty five, तो आपको तुरंत याद आएगा कि दो चैप्टर इसके सब्सटेंटिव हैं, 35 चैप्टर इसके प्रोसीजर हैं, और दो जो दो चैप्टर इसके सब्सटेंटिव है वो चैप्टर नंबर 9, चैप्टर नंबर 11, ठीक है। और इसके सेक्शन आप याद रखिएगा कि चैप्टर नंबर 9 125 से 128 है, जिसको भरण पोषण मेंटेनेंस कहते हैं। चैप्टर नंबर 11 जो प्रिवेंटिव एक्शन है वो 149 से 153 में दिया गया है। और होल 37 चैप्टर जो CrPC पूरी की पूरी प्रोसीजर है, ठीक है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात होती है। अब देखिए डियर स्टूडेंट, जो <clears throat> किसी भी एक्ट का जो सेक्शन नंबर 2 होता है, सेक्शन नंबर 2 जो होता है वो या तो निर्वचन खंड होता है या तो परिभाषा होती है, या तो इंटरप्रिटेशन क्लास होता है या तो डेफिनेशन की होती है। तो CrPC के सेक्शन 2 जो है वो क्या है, इंटरप्रिटेशन की, सॉरी डेफिनेशन की क्लास है। वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन है। सेक्शन 2 क्या है, डेफिनेशन है। तो इसमें जो है उन शब्दों को डिफाइन किया गया। पूछा जाता है कि इसमें तो केवल 10-12 शब्दों की परिभाषा है और शब्दों की तो नहीं है। तो देखो, जो शब्द बार बार आते हैं किसी भी एक्ट में, उसको एक्ट को बनाने वाले सेक्शन नंबर 2 में उसकी परिभाषा बता देते हैं। क्या आप जान लो इसकी ये परिभाषा है, ताकि आगे आपको अंदर जब पढ़ोगे तो आपको उसकी मीनिंग समझने में दिक्कत ना हो, इसीलिए उसको सेक्शन 2 में डिफाइन कर दिया जाता है। अब देखिए, जो सेक्शन 2 में जो जो चीज़ें डिफाइन की गई हैं उसमें कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो जुडिशरी के स्टूडेंटों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है और आप लोग के एग्जामिनेशंस में आता भी है। तो देखिए, इसमें जो सेक्शन 2A है, 2A, देखिए सेक्शन 2A में दो बातों को बताया गया, bailable offence, non bailable offence, कि कौन से ऑफेंस ऐसे होते हैं जो बेलेबल है, जमानती हैं, और कौन से ऐसे ऑफेंस हैं जो नॉन बेलेबल है। और जो ऑफेंस बेलेबल है उसमें हम बेल कहाँ मांगेंगे, उसमें बेल हम जो डिमांड करेंगे सेक्शन 436 CrPC 436। जो नॉन बेलेबल होते हैं उसमें हम बेल की डिमांड तो करेंगे, नॉन बेलेबल का मतलब ये थोड़ी नहीं होता कि उसमें बेल नहीं मिलेगी, तो उसकी बेल की डिमांड हम कहाँ करेंगे, 437 में। अब यहीं से देखिए जो सेक्शन 2A है, क्योंकि हमारी CrPC सिस्टमेटिक नहीं है, इसको आपको क्या करना है कि सेक्शन को सेक्शन के साथ जोड़ना है। तो सेक्शन 2A जो हम लोग का है bailable offence, non bailable offence, तो इसको हमको जोड़ना है सेक्शन 436 से, सेक्शन 437 से। तो जो अब आप इसको सेक्शन 2 में जब पढ़ोगे तो आपको इस दो सेक्शन को इसके साथ पढ़ना, तो आपको क्या हो जाएगी, आसानी हो जाएगी। अब देखिए डियर स्टूडेंट, इसके बाद आता है कि जो इसका इम्पोर्टेंट सेक्शन है सेक्शन 2B। देखिए डियर स्टूडेंट, 2B में चार्ज है, आरोप। आपकी किताब में लिखा है कि चार्ज भिन्न होते हैं, ये होते हैं, अरे जरा सा अच्छी तरह से समझ लो। देखिए चार्ज जो होते हैं पूरे क्रिमिनल केसेस में 3 बार होते हैं। पहली बार जो चार्ज होता है lodging of the FIR, FIR हुई, पुलिस स्टेशन ने आपके खिलाफ सेक्शन लगा दिया, और जैसे सेक्शन लगाया वैसे आप बन गए एक्यूज्ड। उसके बाद इन्वेस्टिगेशन हुआ आईओ के द्वारा, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के द्वारा। इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ने लगाया चार्जशीट। अब देखो इसमें चार्ज के साथ सीट वर्ड जुड़ा हुआ है, सीट क्यों? क्योंकि देखो ये ये चार्ज लगाता है, ये केस डायरी में लगाता है, सीडी में लगाता है। तो केस डायरी क्या है? सीट है, दस्तावेज है, डॉक्यूमेंट है, उसमें उसने चार्ज लगाया, जो लगाता है सेक्शन 170 में, धारा 170 में आईओ के द्वारा चार्जशीट लगाई जाती है एक्यूज पर्सन के अगेंस्ट। और अगर एक्यूज पर्सन के अगेंस्ट सफिशिएंट एविडेंस नहीं मिला तो आईओ क्या करता है, सेक्शन 169 ऑफ CrPC में फाइनल रिपोर्ट लगा देता है। तो एक चार्ज लगा पुलिस स्टेशन पर लॉजिंग ऑफ द एफआईआर के समय, एक चार्ज आईओ ने अपने सीट पर लगाया सेक्शन 170 में, और इसके बाद तीसरी बार चार्ज लगाता है मजिस्ट्रेट, न्यायालय। और वो कब लगाता है? जब आईओ की पुलिस रिपोर्ट कोर्ट में आ जाती है और मजिस्ट्रेट के द्वारा उसमें क्या किया जाता है, प्राइम एफएसआई फिक्स किया जाता है। अगर एक्यूज पर्सन के अगेंस्ट प्राइम एफएसआई बन रहा है तब मजिस्ट्रेट क्या करता है, framing of the charge, framing of the charge, framing of the charge, charge को फ्रेम करता है, और जो चार्ज फ्रेम करेगा अब इसी पे चलेगा आपका ट्रायल। अब हम समझते हैं डियर स्टूडेंट, ये आप लोग को समझ में आएगा ये चार्जेस का मतलब क्या होता है। आप लोग इसको मेंस में अच्छी तरह से लिखिए, इंटरव्यू में अच्छी तरह से बताइए, तो लगेगा कि आपको नॉलेज बहुत ही डीप में है और आपने सेक्शन को रट लिया। अरे आपने रटा तो दूसरे वाले में भी तो रटा है ना, आप एक्सप्लेन एक्सप्लेन कर पा रहे हो ना दूसरा वाला एक्सप्लेन कर पा रहा है। ऐसी स्थिति में दोनों के लिए दिक्कत हो जाती है। अब देखिए डियर स्टूडेंट, जितने भी प्रकार के ऑफेंस होते हैं उसको हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। जितने प्रकार के ऑफेंस होते हैं, और नेचर ऑफ द ऑफेंस, अपराध की गंभीरता को देखते हुए, तो एक को हम लोग कहते हैं कॉग्निजेबल ऑफेंस, एक को हम लोग कहते हैं कॉग्निजेबल ऑफेंस सेक्शन टू सी में कॉग्निजेबल ऑफेंस, ठीक। और इसी का अपोजिट दूसरा है non cognizable offence two C two L में। टू एल में संज्ञेय अपराध है, टू टू सी में कॉग्निजेबल ऑफेंस है, संज्ञेय है, और टू एल में क्या है, असंज्ञेय, नॉन कॉग्निजेबल। संज्ञेय अपराध किसको कहते हैं, कॉग्निजेबल ऑफेंस किसको कहते हैं? ऐसे ऑफेंस जिसमें ऑफेंस होने के बाद पुलिस अधिकारी को यह अधिकार दे दिया जाता है बिना वारंट के, बिना मजिस्ट्रेट के परमिशन के आप किसी को अरेस्ट कर लो। किसी का मतलब जिसने ऑफेंस किया, क्योंकि ये गंभीर प्रकृति के अपराध होते हैं। चोरी है, लूट है, बलवा है, मर्डर है, बलात्कार है, ये सब ऐसे अपराध होते हैं, इसको तुरंत रोकिए, नहीं तो ये अभियुक्त व्यक्ति आगे भी अपराध करेगा। सेक्शन टू एल कहता है जो अपराध बहुत ही सामान्य प्रकृति के होते हैं, यानी कि उसमें पुलिस अधिकारी को यह कहा गया कि आप जो साधारण प्रकृति के अपराध है या तकनीकी प्रकृति के अपराध है, उसमें पुलिस अधिकारी से कहा गया कि आप इसमें एक्यूज पर्सन को अरेस्ट ना करिए, ना कोई इन्वेस्टिगेशन करिए, बल्कि आप क्या करिए कि संबंधित न्यायिक मजिस्ट्रेट से इस बात की अनुमति ले लीजिए कि मुझे क्या करना है, इस मामले में मैं गिरफ्तार कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता। जब मजिस्ट्रेट आपको परमिशन दे दे तभी आप करोगे, अन्यथा नहीं करोगे। ये सामान्य प्रकृति के अपराधों में होता है, इसको हम लोग कहते हैं कॉग्निजेबल ऑफेंस और नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस। इसके बाद देखिए डियर स्टूडेंट, जब हम लोग के साथ, हमारे परिचित के साथ, हमारे किसी रिलेटिव्स के साथ, हमारे सोसाइटी में रहने वाले किसी व्यक्ति के साथ कोई ऑफेंस होता है तो दो तरीका है, या तो हम लोग एफ आई आर लॉन्च कर दें पुलिस स्टेशन पर जाकर, या जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने हम लोग कंप्लेंट फाइल कर दें। आज आप लोग ये जान लो कि एफ आई आर की परिभाषा, एफ आई आर की डिफिनेशन न सेक्शन दो में दी गई है और न पूरे CrPC में दी गई। याद रखिएगा, पूरे CrPC में कहीं पर भी एफ आई आर की डिफिनेशन नहीं है, लेकिन जो कंप्लेंट होती है, परिवाद होती है, उसको डिफाइन किया गया है और उसकी डेफिनेशन दी गई है सेक्शन टू डी। टू डी में कंप्लेंट को डिफाइन किया गया है।
कि कंप्लेंट होती क्या है और कंप्लेंट को अगर आपको फाइल करना है तो आप कहाँ फाइल करोगे। तो सेक्शन टू डी के साथ आप लोग याद करिएगा सेक्शन 190, 190। आप अपनी कंप्लेंट कहाँ लाओगे? कॉम्पिटेंट मजिस्ट्रेट के पास लाओगे। कॉम्पिटेंट मजिस्ट्रेट कौन है? ये सेक्शन 190 बताता है। और जब कॉम्पिटेंट मजिस्ट्रेट आपको मिल जाए, उनके सामने आप कंप्लेंट फाइल करोगे, तो कॉम्पिटेंट मजिस्ट्रेट को ये पावर दिया गया है कि आप कंप्लेंट लेने के बाद सेक्शन 200, सेक्शन 200 में कंप्लेनेंट का और कंप्लेनेंट के विटनेसेस का एग्जामिनेशन करोगे। तो सेक्शन टू डी में कंप्लेंट, सेक्शन 190 में कॉम्पिटेंट मजिस्ट्रेट और सेक्शन 200 में examination of the complainant and witnesses. तो ये तीन सेक्शन आप लोग इसके साथ याद रखें। देखिए डियर स्टूडेंट, जो हम लोग का क्रिमिनल लॉ होता है उसमें आईपीसी और CrPC दो लॉ को हम लोग क्रिमिनल लॉ बोलते हैं। तो जो आईपीसी होती है उसमें क्राइम के चार स्टेजेस हैं आईपीसी में। पहला हम लोग इंटेंशन कहते हैं, दूसरा हम लोग प्रिपरेशन कहते हैं, तीसरा हम लोग अटेम्प्ट कहते हैं और फोर्थ नंबर को हम लोग कहते हैं कमीशन या कंप्लीट ऑफ द ऑफेंस। जब CrPC पढ़ते हैं तो हम लोगों को क्राइम के तीन स्टेजेस को पढ़ना रहता है। क्राइम के तीन स्टेजेस क्या है? First stages of the crime is investigation, second stages of the crime is inquiry, third stages of the crime is trial. तो देखो क्राइम के CrPC में तीन स्टेजेस है, अन्वेषण, इन्वेस्टिगेशन, और जो इन्वेस्टिगेशन है इसको सेक्शन टू एच में डिफाइन किया गया, two H. Second stages of the crime is inquiry, जांच, जिसको CrPC के सेक्शन टू एच, टू जी में डिफाइन किया गया, two G. Third stages of the crime trial. Trial को किसी भी सेक्शन में डिफाइन नहीं किया गया है, नोट कर लो, गुमराह मत होना, बल्कि ट्रायल के काइंड्स को बताया गया है। ट्रायल कितने प्रकार के होते हैं वो बताया गया 260, 225 से 265, 225 से 265, और 225 से 265 में 40 धारा नहीं है, 41 धारा है, 41 सेक्शन है, गलती मत करना। तो वहां पे हमको बताया गया है कि ट्रायल जो होता है सेशन ट्रायल होता है, वारंट ट्रायल बाय मजिस्ट्रेट होता है, सम्मन ट्रायल बाय मजिस्ट्रेट होता है, समरी ट्रायल बाय मजिस्ट्रेट होता है, बट ट्रायल शब्द को किसी भी सेक्शन में डिफाइन नहीं किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, जैसे आपको हमने बताया कि एफआईआर को किसी सेक्शन में डिफाइन नहीं किया गया है, उसी प्रकार ट्रायल को किसी भी सेक्शन में डिफाइन नहीं किया गया है। अब देखिए जो कोर्ट होती है उसमें वर्ड यूज होता है मजिस्ट्रेट या न्यायालय, मजिस्ट्रेट या कोर्ट। मजिस्ट्रेट तो चलो समझ में आता है, second class magistrate, first class magistrate और चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट। क्वेश्चन ये होता है ये कोर्ट क्या है? आज जान लो कोर्ट मतलब सेशन कोर्ट। तीन मजिस्ट्रेटों की कोर्ट होती है, तीन जो है सेशन की कोर्ट होती है। उनकी कौन कौन सी कोर्ट होती है? असिस्टेंट सेशन जज, एडिशनल सेशन जज और सेशन जज। तो आज से जान लो कि जहां पर CrPC में मजिस्ट्रेट या न्यायालय या न्यायालय, तो तुरंत आप उसको टिक लगा लेना, समझ जाना कि उसमें जो है सिविल जज, सॉरी वेरी सॉरी क्या नाम है, सेशन जज। अब देखिए ये जो मजिस्ट्रेट या सेशन जज हैं ये प्रोसीडिंग क्या अप्लाई करते हैं? तो या तो ये लोग सम्मन की प्रोसीडिंग अप्लाई करेंगे या वारंट की करेंगे। अभी हमने आपसे चार ट्रायल की जिक्र किया, सेशन ट्रायल। सेशन ट्रायल हर समय वारंट ट्रायल होता है, सेक्शन 225 से 237। दूसरे का नाम है ट्रायल का वारंट ट्रायल बाय मजिस्ट्रेट, उसमें वारंट शब्द ही प्रयोग कर दिया गया है 238 से 250। तीसरा है सम्मन ट्रायल। अब जो सम्मन ट्रायल बाय मजिस्ट्रेट होगा, मजिस्ट्रेट सम्मन प्रोसेस को यूज करेंगे 251 से 259 में। फोर्थ नंबर पर आता है समरी ट्रायल 260 से 265। तो इसका आंसर जो है समरी ट्रायल का दिया गया है कि समरी ट्रायल में सम्मन ट्रायल के प्रोसेस को अडॉप्ट किया जाएगा। तो इसी बेसिस पर सेक्शन 2 कहती है कि सम्मन केस वारंट केस, ऐसे मामले जिसमें दो वर्ष तक की जेल की सजा होती है उसको हम लोग सम्मन केस कहते हैं, और जिसमें दो वर्ष से ऊपर मृत्युदंड, डेथ सेंटेंस, लाइफ इम्प्रिजनमेंट कुछ भी होगा उसको हम लोग कहते हैं वारंट केस। यही आपके CrPC की सेक्शन नंबर दो कहती है। इतना आप लोग अगर याद कर लोगे तो आप लोग का CrPC का ध्यान रखिएगा कि सेक्शन दो से रिलेटेड क्वेश्चंस गलत नहीं होंगे। अब देखिए हम लोग आते हैं जो CrPC में क्रिमिनल कोर्ट किसको कहते हैं। CrPC में क्रिमिनल कोर्ट किसको कहते हैं? तो देखिए क्रिमिनल कोर्ट का जो क्लासिफिकेशन किया गया है CrPC में, वो CrPC में जो क्लासिफिकेशन किया गया है वो सेक्शन नंबर सिक्स में। सेक्शन नंबर सिक्स जो है क्लासिफिकेशन है। क्लासिफिकेशन क्या है? इसमें सबसे पहले आता है हाई कोर्ट। आज से ध्यान रखिएगा हाई कोर्ट क्रिमिनल कोर्ट है, ठीक। नंबर दो, नंबर दो पे आते हैं सेशन कोर्ट।
नंबर दो पे आते हैं सेशन कोर्ट, और नंबर तीन पे आते हैं additional session court, additional session court. Number चार पे आते हैं असिस्टेंट, असिस्टेंट सेशन कोर्ट। देखो एक हाई कोर्ट हो गया, तीन हो गए सेशन के। फिर इसके बाद फिफ्थ नंबर पर आता है चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट सीजीएम। और अगर वो नगर मेट्रोपॉलिटन है तो वहां पे होते हैं chief metropolitan magistrate CMM. Six number पर आते हैं first class magistrate, first class. देखिए फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट के दो नाम होते हैं। अगर वो मेट्रोपॉलिटन सिटी में है तो इनको कहा जाता है मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, और अगर नॉन मेट्रोपॉलिटन में होते हैं तो इनको कहते हैं ACJM, additional chief judicial magistrate. ठीक है। और इसके बाद सातवें नंबर पर होते हैं जुडिशियल मजिस्ट्रेट, जेएम सेकंड। <coughs> फिर इसके बाद आठवें नंबर पर आते हैं executive magistrate, executive magistrate. Executive मजिस्ट्रेटों में डीएम, एडीएम, एसडीएम। तो ये ध्यान रखिएगा, ये सीरीज है। High court, session court, additional session court, assistant session court, first class judicial magistrate, second class judicial, executive. अब ये जो जजेस हैं ये कितना पनिशमेंट दे सकते हैं, कितना दंड दे सकते हैं? तो इस सेक्शन सिक्स का जो पनिशमेंट देने वाली सेक्शन है, तो सेक्शन सिक्स के साथ आप पढ़ोगे सेक्शन 28, 29। सेक्शन 28 और 29 को आपको सेक्शन 6 के साथ पढ़ना है। तो अब प्रश्न उठता है कि हाई कोर्ट क्या पनिशमेंट दे सकता है? हाई कोर्ट लॉ द्वारा प्रिस्क्राइब्ड कोई भी दंड दे सकता है। और लॉ ने कौन सा दंड प्रिस्क्राइब किया है? आईपीसी के सेक्शन 53, जिसमें वर्तमान समय में पांच प्रकार के दंड है। Death sentence, life imprisonment, imprisonment, rigorous और सिंपल, इसके बाद फोरफीचर ऑफ प्रॉपर्टी और पांचवा है फाइन। ये कोई भी हाई कोर्ट दे सकता है। ये सेक्शन 28 पढ़ा रहे हैं आपको। सेक्शन 28 कहता है कि जो सेशन जज या एडिशनल सेशन जज होते हैं ये भी लॉ द्वारा प्रिस्क्राइब कोई भी दंड दे सकते हैं, लेकिन अगर ये डेथ सेंटेंस देते हैं तो इनका डेथ सेंटेंस तब तक नहीं माना जाएगा जब तक कि ऑनरेबल हाई कोर्ट से अंडर सेक्शन 366।
अंडर 366। अब देखिए यहाँ पर 28, 29 के छः सिक्स पढ़ रहे हैं, 6 के साथ 28 पढ़ रहे हैं, 28 के साथ 366 भी पढ़ना है। अगर ऑनरेबल हाई कोर्ट आपके स्टेट का सेशन जज या एडिशनल सेशन जज के द्वारा दिए गए डेथ सेंटेंस को कंफर्म कर देता है, तभी उस व्यक्ति को डेथ सेंटेंस दी जाएगी, फांसी की सजा, अन्यथा नहीं। जो हमारे असिस्टेंट सेशन जज हैं उनको कहा गया 10 वर्ष के नीचे तक का दंड देंगे, इसके ऊपर का नहीं देंगे। जो सीजीएम, अब देखिए यहाँ से खत्म हो जाती है सेक्शन 28। अब सेक्शन 29 सीजीएम, एसीजीएम और सेकंड क्लास के लिए है। सीजीएम महोदय को कहा गया कि आप 7 वर्ष तक का कारावास दे सकते हैं या इनफाइनाइट या नॉट डिफाइंड पनिशमेंट या दोनों। और जो फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट हैं इनको क्या कहा गया, 3 वर्ष का कारावास या 10,000 रुपया जुर्माना या दोनों। जो सेकंड क्लास मजिस्ट्रेट हैं उनको कहा गया 1 वर्ष का कारावास या 5,000 रुपया जुर्माना या दोनों। अब देखिए आपने सेक्शन 6 के साथ 28 कंप्लीट कर लिया, 29 कंप्लीट कर लिया और 366 कंप्लीट कर लिया। ऐसे आपको डियर स्टूडेंट स्टडी करना है। ये नहीं कि आप CrPC के सेक्शन 1 फिर 2 फिर 3 फिर 4 पढ़ते जा रहे हो और कुछ नहीं क्लियर हो रहा है। CrPC में आपको एक सेक्शन को दूसरे सेक्शन के साथ कोरिलेट करना है। जब आप सेक्शन को कोरिलेट करोगे तभी आपका वो मामला चलेगा। अब देखिए जो क्रिमिनल कोर्ट होती है, जिसमें आपको हमने बताया कि हाई कोर्ट आता है, हमने आपको बताया कि उसमें सेशन कोर्ट आता है और तीसरा आपको बताया कि मजिस्ट्रेट की कोर्ट आती है। अब देखिए ये मान लीजिए क्रिमिनल कोर्ट है, ये जज साहब डैश पर बैठे हुए हैं। तो देखो एक तो इस पर आएंगे जज, फिर क्रिमिनल कोर्ट में एक होते हैं, दो एडवोकेट होते हैं। एक एडवोकेट को हम लोग कहते हैं डिफेंस लॉयर, डिफेंस एडवोकेट। जो डिफेंस का एडवोकेट होता है वो होता है प्राइवेट एडवोकेट और वो एक्यूज का होता है, एक्यूज्ड का। <clears throat> एक्यूज को कहा गया जिसको आपको करना हो कर लो। दूसरा होता है public prosecutor, public prosecutor PO और एपीओ, जिसको आप कह सकते हो सरकारी वकील, जिसको हम लोग कहते हैं गवर्नमेंट एडवोकेट। इसको हम लोग पब्लिक प्रोसिक्यूटर कहते हैं और इसको कहते हैं असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर। ठीक, देखो जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर है इसका जिक्र किया गया है सेक्शन नंबर 24 में।
कौन होगा पब्लिक प्रोसिक्यूटर? और सेक्शन नंबर 25 में जिक्र किया गया है एपीपी या एपीओ, इसको एपीपी भी कहते हैं। ये आपको जानना है सेक्शन, ये आपके एग्जाम में बराबर आता है। जो पीओ या एपीओ होते हैं ये क्रिमिनल कोर्ट में स्टेट को रिप्रेजेंट करते हैं। स्टेट मतलब विक्टिम, पीड़ित व्यक्ति। जो पीड़ित व्यक्ति होता है उसके ये एडवोकेट होते हैं। पीड़ित व्यक्ति की ओर से स्टेट खड़ा हो जाता है। स्टेट पीड़ित व्यक्ति से कहता है आपको कोई पैसे नहीं देना है, सरकार आपकी ओर से मुकदमा लड़ रही है। इसीलिए क्रिमिनल केस का नाम हो जाता है स्टेट वर्सेस एक्यूज्ड। एक्यूज वो है जिसने अपराध किया है, स्टेट कौन है, विक्टिम है। ठीक, तो ये 25 और 24, 25 में कहा गया। और ये ध्यान रखिएगा, इसके साथ साथ जो ये डिपार्टमेंट है अभियोजन का, पब्लिक प्रोसिक्यूटर का, इस डिपार्टमेंट को एक सेपरेट डिपार्टमेंट बना दिया गया 2005 के अमेंडमेंट के द्वारा। CrPC में जब 2005 में अमेंडमेंट हुआ तो एक अलग से डिपार्टमेंट बना दिया गया और CrPC में एक नई सेक्शन जोड़ दी गई, सेक्शन 25 ए, 25 ए। और 25 ए में बना दिया गया directorate of prosecution, directorate of prosecution, अभियोजन निदेशालय। अब जो अभियोजन निर्देशालय है हर स्टेट के लगभग राजधानी में होता है, जैसे यूपी का लखनऊ में है, तो जो वहाँ पर director general prosecution, DG prosecution होते हैं, उन्हीं को इन लोगों के ऊपर कंट्रोलिंग करने की पावर दे दी गई। जो CrPC का क्रीम टॉपिक था उस पर हमने आप लोगों के साथ डिस्कस किया। आप लोगों को टॉपिक समझ में आया होगा। कमेंट बॉक्स में आप लोग ज़रूर लिखिएगा कि आपको लेक्चर कैसा लगा। और आपको हम ये बताना चाहते हैं कि सर की जो Pariksha Refresher लॉ क्लासेस है वो लगभग 31 ईयर कंप्लीट हो चुका है, 32वें वर्ष में प्रवेश कर दिया है। और इसके साथ साथ उसी समय से रेगुलर लॉ के नोट्स आप लोगों के लिए पब्लिश होते रहते हैं। इस समय जो करंट समय में आप लोग के लिए लॉ के नोट्स आए हैं तो देखिए एक एक करके आपको बताते हैं, ये आप लोगों के लिए ही तैयार किए गए हैं। जनरल स्टडीज़ के स्टूडेंटों के लिए हिंदी वॉल्यूम छः वॉल्यूम है हिंदी मीडियम के, छः वॉल्यूम इंग्लिश मीडियम के हैं। इसके साथ साथ देखिए आप लोगों के लिए आईपीसी प्री और मेंस के नोट्स रेडी हैं, CrPC प्री और मेंस के नोट्स रेडी हैं, एविडेंस एक्ट के प्री और मेंस के नोट्स रेडी हैं।
इसके बाद देखिए जो लॉ के पेपर होते थे, इंटरनेशनल लॉ यूपी में आता है, उत्तराखंड में आता है, रेडी है। ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के नोट्स रेडी है। जूरिस्प्रूडेंस जो यूपी का बहुत इंपॉर्टेंट पेपर है, आप लोग के लिए रेडी है। इसके बाद देखिए डियर स्टूडेंट, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, संविदा अधिनियम, हिंदू लॉ, मुस्लिम लॉ, इसके भी नोट्स आप लोग के लिए रेडी हैं। देखिए 5 स्टेट्स के जुडिशरी के जो सिविल जज के एग्जाम होते हैं उसके गाइड आप लोग के लिए रेडी है। वो 5 स्टेट है उत्तराखंड, एमपी, बिहार, यूपी और राजस्थान। ये देखिए आप लोग के लिए ये लगा हुआ है। इसके बाद आप लोग के लिए जो है 3 स्टेट के यूपी के एपीओ, 3 स्टेट के एपीओ का है उत्तराखंड, बिहार और यूपी, उसका आप लोग के लिए रेडी है। देखिए 2 स्टेट के एचजेएस का गाइड आप लोग के लिए रेडी है, बिहार एचजेएस और यूपी एचजेएस। इसके बाद देखो डियर स्टूडेंट, आप लोग के लिए एक इंटरव्यू की किताब बहुत पहले तैयार कर दी गई थी, जिसको पढ़कर बहुत से स्टूडेंटों ने जुडिशरी में क्वालिफाई किया है, how to prepare for interview. जो स्टूडेंट बार काउंसिल का एग्ज़ाम देते हैं, जो 18 नंबर का होने जा रहा है और 17 नंबर का रिजल्ट आने वाला है, उनके लिए ये मैटर है। इसके बाद डियर स्टूडेंट आप लोग के लिए Minor act, जिसमें limitation act, negotiable instrument act, specific relief act, उसका मैटर आप लोग के लिए रेडी है। और देखिए जो आप लोग के एग्ज़ाम में आता है केस लॉज, प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से मेंस के पॉइंट ऑफ, ये एक जगह आपको कलेक्ट करके मिल गया है केस लॉज, और इसमें साथ साथ जो लैटिन मैक्सिम होती है लैटिन की, वो पूरा आप लोग के लिए कंप्लीट है। केस लॉ और लैटिन मैक्सिम के नाम से एक लॉ के नोट्स आप लोग के लिए पब्लिश कर दिए गए। <coughs> डियर स्टूडेंट आप लोग के लिए राजस्थान जेएलओ जो वैकेंसी बहुत ही जल्दी आप लोग के लिए आने वाली है, बहुत अच्छा एग्ज़ाम होता है, तो इसके लिए आप लोग के लिए लॉ के नोट्स और साथ साथ जो वहाँ पर हिंदी और अंग्रेजी आती है उसके भी आपके लिए नोट्स रेडी हैं। इसके बाद डियर स्टूडेंट आप लोग बताना चाहते हैं कि जो Pariksha Refresher online law classes है वो जो 31 ईयर से चल रहा है आप लोगों के लिए, उसमें हर महीने की 1 तारीख को नया बैच स्टार्ट होता है और इसमें आप लोग को एक दिन में 4 क्लास मिलती है। सुबह 9 बजे से 10 बजे की जो क्लास होती है मॉर्निंग की, वो होती है Minor act की। जिस स्टेट में जो Minor act आता है या लोकल लॉज आते हैं उसकी क्लास चलती है। 11 बजे से 12 बजे दिन में आप लोग की क्लास चलती है मेंस की।
शाम को साढ़े छः बजे उदय बैच पर आप लोग के प्रीलिम्स की क्लास चलती है। रात को आठ बजे फाउंडेशन बैच है, जो स्पेशली उन लोगों के लिए है जो एडवोकेट है, सर्विस क्लास के लोग हैं, हाउस वाइफ है, जिनको दिन में टाइम नहीं मिलता, उनके लिए शाम को आठ बजे बैच चलता है। तो आप इनमें से किसी भी बैच से जुड़कर अपना कोर्स को ले सकते हैं। और देखिए दो नंबर है सर के, आपके स्क्रीन पर शो कर रहा है, nine three three five one four four two six five. ये आपके नोट्स के हैं। आपको जो नोट्स मंगाना है इस पर आप क्या करेंगे, अपना पोस्टल एड्रेस सेंड कर देंगे पिन कोड के साथ। जो लोग क्लास करना चाहते हैं nine double zero five zero seven eight six nine one पर अपना आधार की फेस साइड और बैक साइड स्क्रीनशॉट डाल देंगे। और देखो डियर स्टूडेंट, आप लोग को लास्ट में एक चीज़ बता देना चाहते हैं कि जो जुडिशरी के एग्ज़ाम है वो दो तरह का है, एक तो बहुत सरल है, एक बहुत कठिन है। बीच का नहीं है, बीच का कोई जगह नहीं है, या तो सरल है या तो कठिन है। देखो कठिन किसके लिए? कठिन उसके लिए जिसको लॉ का फंडा क्लियर नहीं है। रट्टू तोता होने से काम नहीं चलेगा, ना कोई गाइड पढ़ने से काम चलेगा। उसके लिए आपको सब्जेक्ट की जानकारी रखनी पड़ेगी, किस सेक्शन को कहाँ कोरिलेट करना है, कहाँ पर कौन सा केस ला डालना है। उन स्टूडेंटों ने जिसने एक साल डेढ़ साल अच्छी स्टडी कर लिया इस पैटर्न पर, उसके लिए जुडिशरी सरल। जिस स्टूडेंट को लॉ का फंडा नहीं क्लियर हुआ उसकी जुडिशरी नहीं निकलती, तुक्का से जुडिशरी में काम नहीं चलता। तो आपको जुडिशरी के लिए क्या करना है, लॉ के सारे प्रोविजंस के फंडा को क्लियर होना चाहिए। इसके साथ how to write correct answer mains में होना चाहिए। तीसरा आपके साथ होना चाहिए कि जो आप इंटरव्यू देने जाते हो जिसका नाम है पर्सनालिटी टेस्ट, उसके लिए आपकी पर्सनालिटी इतनी अच्छी होनी चाहिए। पर्सनालिटी का मतलब लीगल नॉलेज, पर्सनालिटी का मतलब ही नहीं कि आप बड़े स्मार्ट लग रहे हैं, गोरे लग रहे हैं, कुछ नहीं। आपके अंदर जुडिशियल माइंड प्रॉपर होना चाहिए, क्योंकि आपका जुडिशियल माइंड वहाँ पे ऑनरेबल हाई कोर्ट के जज साहब चेक करेंगे, यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर चेक करेंगे, साइकोलॉजिस्ट चेक करेंगे, जिनके रूम में आपका इंटरव्यू होगा, मेंबर चेक करेंगे। तो वो एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तैयारी होती है। तो देखो डियर स्टूडेंट, आप लोग के लिए इसीलिए सर बीच में आए हैं। बहुत दिन हो गया डियर स्टूडेंट आप लोग की क्लास लेते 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 लेते, ठीक है। अब हम लोग लास्ट पड़ाव पर हैं, जितने दिन आठ साल दस साल और पढ़ा सकते हैं। ऐसा थोड़ी नहीं है कि अभी भी तीस साल चालीस साल सर और पढ़ाएंगे। तो जो हमने अनुभव गेन किया, जो स्टूडेंटों ने गलती किया, जो स्टूडेंटों ने कहना माना, उसी को आप लोग के बीच में समय समय पर शेयर करते रहते हैं, ताकि आप लोग वो गलती न करने पाएँ। फर्स्ट अटेम्प्ट में आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लें। Thank you my.